देखो यहाँ पे मैं आपको कुछ कमाल की चीज़ दिखाता हूँ, ठीक है। जस्ट मैंने देखा, मैंने सोचा क्यों ना आपको भी दिखाया जाए, मतलब आपके साथ भी बहुत बार हुआ होगा, ठीक है। तो आप ये देखो पहले, ये आप देख रहे हो, ठीक है, देख रहे हो ना मार्केट का माहौल क्या चल रहा है, मतलब कितना भयानक मार्केट है, कोई भी नॉर्मल ट्रेडर देख के ही डर जाए। और फिर से देखो इसको पहले, ये देख रहे हो आप, मतलब क्या ही मूड चल रहा है मार्केट का। और अभी देखो धीरे धीरे क्या हुआ कि अभी करंट में भी देख लो कि अभी बड़ी बड़ी कैंडल्स आना स्टार्ट हुई हैं, ठीक है। और इधर एक अपॉर्चुनिटी भी हाँ मिल रही थी, तो मैंने सोचा क्यों ना ट्रेड ले लिया जाए। मैंने कॉल डायरेक्शन के लिए सारी ट्रेड ले ली। स्टार्टिंग में जो ट्रेड ली उसका एंट्री थोड़ा सा ऊपर हो गया, तो मैंने सोचा नीचे से ट्रेड ले लेते हैं। देखो ये कैंडल जो है ना, ये फॉर श्योर ग्रीन ही बननी चाहिए और बनेगी भी, ठीक है, क्योंकि अभी जो मार्केट का मूड है ना वो बायर्स के साथ में है। यहाँ पे बायर्स का मूवमेंट मेरे को दिख रहा है, तो हो सकता है back to back green candle यहाँ पे आ जाए, ठीक है। और जो मार्केट का एरिया ओपन है वो भी अप डायरेक्शन के लिए ओपन है और ट्रेड भी अपनी प्रॉफिटेबल हो चुकी। बट यहाँ पे एक चीज़ आपने नोटिस की क्या, मतलब लास्ट के एक दो सेकंड में आपने देखा क्या हुआ, मतलब मार्केट झट से ऊपर गया, मतलब लास्ट के एक दो सेकंड में। और कैंडल देखो कैसे बन गए, एकदम हथौड़े जैसी, ठीक है। तो देखो एक और कैंडल पे चांस मैं लेने वाला हूँ, ठीक है। ओके, तो अगेन मैंने कॉल डायरेक्शन के लिए ट्रेड ले लिया। ट्रेड ये भी प्रॉफिटेबल जानी चाहिए, ठीक है। बट प्रीवियस वाले कैंडल में जो हुआ ना, मतलब इसी के बाद अगर मैं चाहूँ तो यहीं से भाग जाऊँ, बट ये देखो मैं सच बता रहा हूँ कि ये जो मार्केट है ना, ये बहुत रिस्की है अभी वाला। प्रीवियस वाला मैंने दिखा दिया, मतलब अभी क्या हुआ क्या नहीं हुआ, हिस्ट्री में क्या था मैंने आपको दिखा दिया। इसीलिए मैं हमेशा कहता हूँ कि हिस्ट्री को देख लिया करो। अभी जिस मार्केट में मैं ट्रेड कर रहा हूँ ये बहुत रिस्की मार्केट है, ठीक है। और क्या हुआ मेरे साथ, मेरी ट्रेड ऑलमोस्ट लॉस में चली गई। हाँ देख रहे हो आप, मतलब क्या ही हो गया, सारी ट्रेड यार इक्का दुक्का छोड़ के मेरी most of the trade loss में चली गई। कैंडल ग्रीन की ग्रीन ही बनी, ठीक है, बट उसका साइज़ ही रिड्यूस हो गया। मैंने कहा ना ये बहुत रिस्की मार्केट है, अगर मैं चाहूँ तो मैं तुरंत ही यहीं से स्किप कर सकता हूँ और मैं भाग सकता हूँ, ठीक है। बट मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि आप जब गंदी मार्केट में ज़बरदस्ती घुसे रहते हो तो क्या-क्या हो सकता है। अभी आपने देखा क्या हो सकता है, अभी हम और चांस लेते हैं, ठीक है। करंट वाली अगर ग्रीन कैंडल बन गई तो फॉर श्योर इसकी नेक्स्ट भी एक ग्रीन बनेगी हंड्रेड परसेंट। और जैसा मैंने कहा कि back to back green candle यहाँ आ सकती है, बायर्स यहाँ पे मार्केट का मूड बायर्स के साथ पे है, ठीक है। तो करंट वाली पे भी हम चांस लेंगे, ठीक है, कॉल डायरेक्शन की ही ट्रेड लेंगे। और ओके, तो यहाँ पे अगेन मैंने ग्यारह ट्रेड ले ली, मतलब अगेन मैंने कुछ और बढ़ा दी, ठीक है, सोलह ट्रेड ले ली मैंने टोटल। अब थोड़ा बहुत एंट्री का इधर उधर था तो मैंने सोचा क्यों ना एंट्री का और बेहतर कर दिया जाए। जैसे ही मार्केट नीचे आया मैंने फटे से थोड़ी ट्रेड और बढ़ा दी, ठीक है। अभी पीछे वाली ट्रेड में जो हुआ इधर नहीं होना चाहिए, और जस्ट पीछे भी एक हेल्दी ग्रीन कैंडल है और अभी मार्केट का थोड़ा सा और एरिया ओपन है आपके लिए, तो एक ग्रीन कैंडल एटलीस्ट इधर आनी चाहिए, ठीक है। तो देखते हैं, इसका वेट करते हैं। और मैं हमेशा कहता हूँ कि गंदी मार्केट हो तुरंत उधर से भाग जाओ, ज़बरदस्ती मत घुसे रहो, ठीक है। और एक दो बार हिस्ट्री भी देख लिया करो यार, हिस्ट्री में क्या हो रखा है क्या नहीं हो रखा है, जिससे कि उस करंट सिचुएशन पे भी बड़ा असर तो पड़ता है। और मेरे साथ क्या हो गया, ठीक है, तो मार्केट ने मुझे हिला डाला, मैं तो ज्ञान देता ही रह गया और मार्केट मेरे साथ खेल गया, ठीक है। मार्केट मेरे साथ खेल रहा है यार, मतलब मेरे को मार्केट अभी लपेट रहा है बहुत बुरी तरह से, ठीक है। आप देख रहे हो ना, गंदी मार्केट पे टिके रहने से क्या होता है, ज़बरदस्ती। ओके, तो मैं चाहता तो पहले ही, काफ़ी टाइम पहले ही निकल जाता इधर से, बट मैं चाहता हूँ कि आप जब गंदी मार्केट में फंसे रहते हो तो आपके साथ क्या-क्या हो सकता है और क्या-क्या हो, हो चुका भी होगा, आपने कभी नोटिस ना किया हो, बट यही होता है। मतलब देखो, कैंडल ग्रीन की ग्रीन ही बन रही, जो मैं प्रेडिक्शन कर रहा हूँ सब कुछ सही जा रहा है, बट साइज़ को बहुत ज़्यादा ही रिड्यूस किया, मतलब कर दिया जा रहा है। जितनी बढ़िया मैं एंट्री लेने की कोशिश कर रहा हूँ उसी हिसाब से साइज़ को एकदम माइनर कर रहा है ये मार्केट, देख रहे हो आप। यहाँ पे चलो मैं एक रिवर्सल की ट्रेड ले लेता हूँ, ठीक है। तो देखो अगेन मैंने बड़ा ही इन्वेस्टमेंट किया, आप ये मत कहना कि मैं इधर इन्वेस्टमेंट अपना छोटा कर रहा हूँ, ठीक है, कि मतलब मैं आपको दिखाना तो चाहता हूँ बट यहाँ पे मैं कंजूसी कर रहा हूँ। मैं कंजूसी नहीं कर रहा हूँ, मैं, मैंने अगेन चौदह सौ डॉलर इन्वेस्ट किया, एक लाख से ऊपर का पैसा अगेन, ठीक है। और ये हंड्रेड परसेंट रेड कैंडल यहाँ पे बननी ही चाहिए, यहाँ पे एक रिवर्सल ट्रेड आनी ही चाहिए, ठीक है। मतलब एक रेड कैंडल आएगी ही आएगी और ये मेरी रिवर्सल ट्रेड है, इसको तो प्रॉफिटेबल होना ही चाहिए। प्रीवियस में जितनी भी ट्रेड मैंने ली सारी की सारी सब कुछ सही था, बट क्या है ना उसके साइज़ को एकदम माइनर करके मेरी ट्रेड को इधर से उधर से बस लॉस ही करवा दिया, मतलब मेरे को प्रॉफिटेबल नहीं होने दिया पिछली किसी भी ट्रेड में, ठीक है, पहली वाली को छोड़ के।
अभी इसको तो एक बढ़िया रेट बननी ही चाहिए, ट्रेड मेरी ये प्रॉफिटेबल होनी चाहिए। क्या हो गया, देखो क्या हुआ, मतलब कुछ रिफंड हो गई, बाकी सब लॉस हो गई। और यहाँ पे मार्केट ने क्या किया, गैप अप ओपनिंग करवा के, मतलब यहाँ पे मैंने कहा था ना रेड कैंडल एक आएगी ही आएगी, बनी, रिवर्सल हुआ, लेकिन क्या किया मार्केट ने, गैप अप ओपनिंग करवा के लॉस करवा दिया। मतलब मार्केट कहीं से भी कुछ भी कर रहा है, आप देख रहे हो। तो ये होता है नतीजा गंदी मार्केट में फंसने का। हमेशा बोलता हूँ जैसे ही मार्केट गंदी दिखे तुरंत स्किप करो बिना किसी सोच विचार के, या तो ट्रेड स्टॉप कर दो, लगे मत रहो, ज़बरदस्ती लगे रहोगे मिट जाओगे, ठीक है। ये देख रहे हो आप क्या हुआ मेरे साथ, मैंने तीन चार ट्रेड की, किसी एक सिंगल ट्रेड में भी मुझे प्रॉफिटेबल नहीं होने दिया मार्केट ने। और मार्केट मैंने प्रीवियस में दिखाया भी कि कितना गंदा था, इसीलिए मैं कहता हूँ तुरंत स्किप रहो, हमेशा फोकस्ड रहो अपनी चीज़ों पे। और ये देख लो गैप अप ओपनिंग करके यहाँ पे लॉस करवा दिया, जबकि रिवर्सल ट्रेड अपनी अच्छी हो गई थी, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट पे, सब्सक्राइब कर लेना टेलीग्राम चैनल भी।